वेल्कम टू वीदुला क्रियेशन आज का हमारा टुटल है क्रोशियेट रोट्स फ्लावर यह सबसे इसीएस तरीका है फ्लावर बनाने का और इस फ्लावर में मैंने फ्लावर बनाते हुगे ही उसे लीद भी बनाया गया है और कम समय में बनने वाला यह टुटल है आप इसे बहुत सारे प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं धार पोश डेकुरेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं मैंने और भी रोस फ्लावर के वीडियो बनाया है जैसे फ्ल देखने के लिए जरूर इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीज़े हमने यहां पे टूप्ले का उन दिया है पिंक लाइट कलर का और ग्रींग कलर का हमने व्लीप के लिए हमें सीजर चाहिए नीडल और क्रोशा होग लिया है बन पॉइंट सेवेंटी फाइम्म सबसे प अट्रीं outdoors करेंगे तो इस तरह से हम नूप बनाएंगे एक स्टा एंटा रछाघना है लूप इस तरह से देखे है इस तरह से ख्लाट करेंघे और इस तरह से हम चैन बनाने के लिए जैसे लेते हैं वैसलो घ्राइब एम चेंस बनाएंगे 1 2 त्री, फूर, फाइव, पाथ चैन बनने के बाद हम डबल क्रोशिया के लिए थ्रेड लेंगे, डबल क्रोशिया के लिए थ्रेड लेते हुए जो हमारी देखिए, फर्स जो चैन है, जहां से हमने स्टार्ट किया था, फर्स चैन में हम एक डबल क्रोशिया इस तरह से बनाए देखिए एक बार निकाला थ्रेट दो लूप में से यह सेकेंड टाइम यह हमारा डबल क्रोशिया बन चुका है इसे हम चेंज बनाएंगे वान टू ट्री फोर और फाइट चेंज करने के बात हम फर्स चेंज में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे तो इसतर से हमने लेखिए यह डबल क्रोशिया पत्रे लिया एक बार दो लूप में से निकाला यह सेकेंड टाइम दो लूप में से निकाला तो यह लूप بن चाएगा इस तरह से टोटल हमें एट लूप्स बनाने है इसी मेठद से हम करेंगे इस तरह से हमें total 8 loops यहाँ पर बना के लेने हैं देखिए मैंने यह 8 loops हमें बना के लिए लिए हैं यह हमारा round number 1 complete हो चुका है एक chain बना के हम इसे turn करेंगे और round number 2 start करेंगे round number 2 के लिए हम जो 5 chain का space है उसमें हम इस तरह से यह join करेंगे और chain बनाएंगे 1, 2 two chains बनने के बाद same loop में हम यहाँ पर double crochet बनाएंगे यह हमारा double crochet 1 2 3 4 5 6 7 और यह लास्ट 8 double crochet 8 double crochet के बाद 1 and 2 chains 2 chains बना के इस 2 chains को हम same chain space में यहाँ पर join करेंगे इसी तरह से हमें यह बनाना है then हम यहाँ पर एक slip stitch बनाएंगे और फिर next gap में देखिए इस तरह से यह यहाँ पर एक और एक slip stitch लगाएंगे तो यह हमारा petal ready हो जाएगा एक हमारी पंकूडी ready हो चुकी है then next loop में next loop में हम वही method योज करेंगे हम 2 chains बनाएंगे यहाँ पर 1, 2, 2 chains और फिर हम 8 double crochet बनाएंगे यह 1, 2, 3 3, 4, 5, 6, 7 and 8 then 1, 2 chains यहाँ पर अटेच करेंगे then 2 loop के बीच में जो space है वहाँ पर एक split stitch बनाएंगे तो यह हमारा second petal ready हो जाएगा इस तरह दे हम seven petals यानिके seven loop में same two chains, eight double crochet या two chains कम्प्लीट करेंगे यह हमारे seven petals ready हो चुके है इसी तरह से हम इसे complete करेंगे और यह slip stitch लगाएंगे और एक knot लगा के जो extra theta है वो हम cut कर लेते हैं यह हमारे seven petal ready है जो number eight loop है वहाँ पर हम green theta से leaf बनाएंगे लीफ के लिए हम eight जो हमारा loop है उसमें हम green color attach करके लेंगे green color का thread इस तरह से इसे attach करना है अज हम two chain बना के लेंगे one and two chains then four double crochet बनाएंगे same chain space में यह हमारा one double crochet यह हमारा और एक double crochet बन गया इस तरह से ठीव हो गया है यह हमारा four double crochet four double crochet के बाद हम chains बनाएंगे one two and three chains three chains बना के हम loop बनाएंगे three chains का loop बना के लेना है इस तरह से attach करेंगे यह हमारा three chains का loop ready हो चुका है देन अगेन हम same chain space में four double crochet बनाएंगे one इस तरह से हम फिर से हम चार double crochet बनाएंगे बनाएंगे और यह हमारा four double crochet बनने के बाद हम दो चैंस बनाएंगे फान टू और इसे हम attach करेंगे इस तरह से same chain space में और एक नौट लगाएंगे और एक्स्टा थ्रेड़ें वह कट कर लेते हैं इस तरह से हमारा फ्लावर रेडी हो चुका है seven petals and one हमने leaf बनाया है यह जो एक्स्टा थ्रेड हमने छोड़ा था इसमें हम needle insert कर लेते हैं इसे इक तरह से करके इसमें needle लेखे needle डाल दी है then हम एक एक पेटल इस तरह से हम turn करते जाएंगे अच्छी तरह से इसे round करके लेना है यह देखे और आखेर में हम leaf लेखे सबसे लास्ट में जो leaf है then हम इस तरह से देखे इस तरह से stitch करेंगे हर लूप में से needle insert करते हुए इसे fix करते जाएंगे इस तरह से fix करते जाना है हर इसमें कोई भी लूप हमें skip नहीं करना है देन जो हमारा लीफ और एक पेटल है उनको भी हम जॉइन कर लेते हैं दोनों को दो तिन स्टीच लगा कर इसे fix करते हैं देन नॉट लगा कि हम इस वर्क को एक्तम fix कर लेते हैं है तो इस तरह से हमारा रोस फिलावर रेडी हो चुका है मैंने यह रोस फिलावर पेटल्स के के लिए आप इसे बना सकते हैं आसान है बनाने के लिए जादा कुछ मेहनत नहीं है कम समय में बनने वाला प्रोजेक्ट है ऐसे ही मैंने अपने चैनल पर दूसरे भी रोज फ्लावर के टुटरिल्स डाले हैं उनके लीक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हैं जरूर आ आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर फ्रेंड इसे लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग